सब्सक्राइब करें अलका कशब चैनल को और बेल आइकन को दवाईए लेटेस्ट क्रोशेट और निटिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार मेरे चैनल पर आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम इस तरह की जैकेट बनाएंगे मेरे यह वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नहीं अपडेट के लिए जुरूर सब्सक्राइब करें जी और आये से इसकी बात करते हैं इसे देखी मैंने इस तरह से बनाया हुए यह आपके साइड और ये इसकी फ्रंट है यहां से यह ऐसे और इसके ऊपर फिर मैंने ये पूल लगाया हुए बनाकर और ये किंगरी की हुए असमीं और इसमें ये सिम्पल नोई लगाई हुए यह जिक डबल क्रोशेट किया हुए चेन बनाय हुए और सिम्पल बनाय हुए तरह है इसको देखे हो कि यह इसके बहुत के बाद मैंने इसमी इसकी यह सव रिख सैज यह थे बहुत कर लें तो नहीं पद लग रहे है इसको, मैंने यहां से यह बना के back side और यहां से इसमें यह इतना portion बनाए हुए निच्चे का गुलाई में और उसके बाद यह उपर से इसमें अलग से उठाये हुए यह double crochet और फिर बुना हुए और यह किंगरी की हुई है इस तरह से आए से बनाना शुरू करते हैं इसके लिए कोई भी जैकेट फ्लेक्सिवल से बनाना चाहते हैं तो हमें crochet लेना पड़ेगा उसमें बड़ा यह मैंने इसमें 5 mm का crochet लिया है और उन है यह बहुत ही नॉर्मल सिंपल उन है पतले वाली crochet की और इसको देखे जाए इसमें इस 5 mm के crochet सिर्फ इसमें चेन बनाऊंगी चेन मे इसमें लूँगी 70 चेन लूँगी में इसमें 70 चेन लूँगी इस तरह से इस मोटे क्रोशिय के साथ यह सत्तर चेन लेके मैं आपको अग्य बताते हूं 70 चेन लेने के बाद में क्रोशिया बदल लूँगी तरह चेन बना ली मैंने इसकी अब मैं इसमें क्रोशिया इसको क्रोशिय से बड़े क्रोशिय से मैंने मोटे क्रोशिय से सिरफ इसकी चेन बनाई है थांको यह ऐसे ढ sanity तरह दो तह्यों मैं यह तीन चोड़ के यहां से इसमें डवल खोश्र लोंगी highly यहां से ऐसे इसके मैं पूरे 70 double crochet बना के फिर आपको दिखाते हूं इसमें 70 double crochet ले लिए बना लिए इसको मिने इस तरह से और यह ऐसे अम मैं इसकी एक लाइन पूरी किये double crochet की अब मैं इसमें लगातार तीन लाइने बनाऊंगे double crochet की जैसे इसमें बने हुए यह देखे यह 70 chain के साथ मैंने इसमें 3 लाइन ने डाली उसके बाद मैंने इस पे एक chain और एक double crochet किया क्रोशिया मैं चला रही हूँ यह 4 mm का इसके उपर आप देखे इसमें मैंने इसकी नारों के लिए इसमें 6-6 double crochet छोड़े 6 double crochet इधर और 6 double crochet इधर इस साइड में और बीच में मैं यह डिजाइन बना रही हूँ यह इसकी बैक साइड है जैकेट की अब इसको हम दिजाइन बनाना बता देते हैं थो बड़ा सा यह डिजाइन तो क्या है सिंपल ही है यह अपना यह यहां से दो चैन और उसके बाद हमने 6 double crochet करना है दो तीन चार पांच छे और यह जो जाली हमने बनाई हुई है यह वाली जाली अब दो लाइनों के बाद फिर से यह जाली है अब इसमें एक चेन बल लिया एक छोड़ा इसमें से ऐसे एक double crochet फिर एक चेन फिर एक छोड़ा नीचे का यह जेन स्पेस छोड़ा हमने एक चेन एक double crochet फिर एक चेन और एक ये छोड़ा इसमें से पूरी हम इस तरह से बनाते हुए इसकी दो लाइने बनाएंगे अच्छे ये वाली लंबाई हमने इतनी बनानी है जितनी हमने अपनी जैकेट की लंबाई रखनी है जैसे मैं इसको अभी और बनाऊंगी ये वैसे ये आगे से गोल वाली जैकेट बन रही है इसलिए थोड़ी सी कमी बनेगी इसकी बैक हमारी ये देखिए ये वाली जो हमारी जैकेट है इसकी ये बैक साइड है ये हम मैंने इतनी बनाई हुई है ये देखिए ऐसे ऐसका इद की आगे की सायड जो है ए वो गोल है ऐसे गवलायई में है तु इसलिए ये वाला जो पोस्षान आमार आप साईड का यह बहुत ज्यादा नहीं आएगा हमारा कमी रखेंगे हम इसको यह देखिए यह मैंने इसकी बैक साइड बना लिए इस तरह से इसे मैं आपको नापके बताते हैं यह हमर पस इसके यह निच्च से बीना खिंचे बीना किसी उसकी यह हमर पस 19 इंचे 19 सेंटीमेटर यह और इसकी यह चोड़ाई जो है वो साड़े नो के आसपास है एक दो लाइने और बनेगी तो यह दस के आसपास हो जाएगी हमारी यह देखे यह इस तरह से इतनी और अब मैं आपको इसको इसके मोंडे घटाने बताते हूं यह श्रग गया इसलिए ज्यादा इसकी हम लंबाई नहीं रखते हैं यह इतनी रखी जाएगी इसको इसके हमने अब देखे इस में लाइने मैंने एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरह चोदह पंद्रह सो नहीं सतारा थारा उन्निस बीस इक इस बाइस वाइस लाइन ने बना लिए 22 और अब इस लाइन में इसमें इसी लाइन में इसी में जो ये 22 में अगली लाइन इस जो बुनने जा रहे हो मिलाइन इसी लाइन में मैं एक की बार में इसमें मोंडे गटाऊंगे इसके लिए देखे मैंने एक चैन लेनी है और इधर से अब मैं ये वाला छोड़ दूँगे और यहां से मैं इसमें डबल सिंगल क्रोश करूछेट करूँगे एक यूत तो तीन और चार ये चार्ड सिंगल क्रोशेट कर लिए हमने अमें यहां से इसमें इसको डबल क्रोशेट ले ले लोगे आपर से ये वाला इस तरह से अ इसमें ये दो लाइन एबनानी है हमने और ये पूर्ट पूरी लाईन इसी तरह से डबल क्रोशिट की बुनते हुए यहाँ पर आऊंगी यहां से मेने जैसे इधर 4 डबल क्रोशेट की है तो मैं इधर से चार छोड़ी तो मैं आपको यहाँ पर यह बनाते हुए यहाँ पो आख़े बताती हुए यह देखिए इधर से मैंने चार सिंगल क्रोशेट किये थे और एक चेन चोड़ी थी ऐसी चेन बनाई थी और उसके साथ वाला चोड़ दिया था तो इधर हमारे एक दो तीन चार पांच यह जो पांच है यह हमारे कम होगे और यह देखिए यहां से आपको शेप दिख रही ह होगी हलकी सी और इधर से अब हम आए हैं इसी को बुनते हुए में डबल क्रोशेट दूसरी लाइन और यहां से भी हमने एक ही लाइन में पांच कम करते हैं एक दो तीन चार पांच यह पांच है देखिए फाइव इधर कम होगे और फाइव इधर सिंगल क्रोशेट करके क कर दिया हमने तो अब हम यहां से घूम जाएंगे और अब हमारा जाली वाला चलेगा यह वाला पॉर्शन चलेगा तो अब मैंने इसको यहीं तक बनाना और यहां से घूम जाओंगे यानि कि यह इस तरह से मोड्डे गटाए है इसमें यह बिल्कुल आपको मैं इसी तरीके स बता रहे हूं जिस तरीके से यह बना हुए यह श्रग बना हुए हमारा इसी तरीके से बता रहे हूं अब इसमें हमने वैसे एक, दो, दो चेन करके, और हमने ये देखिए, इस तरह से करना है, ये जाली बनाएंगे हम इसमें, ये वाली, ये डवल क्रोशेट, फिर एक चेन, और ये वाला छोड़ा, और ये, बस अब हम इसको सार एक उपर, मोंडेच के, इसी उसमें बनाएंगे जाली में, एक चेन, presidenteeffective branch इस तरहां से करते हुए हम इसको उपर वाला portion बनाएंगे इसका जैसे कि यहां से बना वा हुआ इसमें यह वाला portion इसी तरहां से बनेगा अब में आपको इतना बना के उपर फिर दिखाते हूं अब देखे अब हमें फ्रेंट बनाने इसकी हमने बैक बना लिया इसकी और आप हमने फ्रेंट बनाने फ्रेंट हम यहां से यह अलग से शुरू करेंगे इसका और इसको इस तरह से तिर्चा बनाएंगे यहां से बढ़ते हुए आएंगे और उसके बाद हम इसकी एक साइड से उपर उपर की फ्रे से डवल करोश्ट उठाएंगे इसके लिए हम ये वाला पॉर्षन इतना यहां से ये और ये ये गुलाई और ये त्री ऩर्गोन बनाने के लिए हमने ये पंदरा चेनली जी इस तरह से अम मैं इसमे एक चैन लेके और तीसरे मैं से इसमे डबल खुरोश्ट कर दूंगी ये म मेने 15 डवल क्रोशेट कर लिये, हम मैं इसमें दूसरी लईन इसमें यहाँ से देखिए यह जाली होते हैं तो हम झाली के glass mil बनाएंगे हमने पंदरा शुरू और यहां पे आप बढ़ते बढ़ते हमार पस यह जालियां 30 का मैं हमक्ला हो गया हमार पस यहां पर 60 साथ डवल क्रोशेट हो चुके यहां पर इस वाले में यह हिसाब है चुआ करें जतने गुलाई करने के लिए 20 double crochet भी उठा सकते हैं और जितनी हमने यह उतनी लाइने बनाने है जितनी हमारे यह यह वाली जो बनाई है हमने पिछे की बैक बनाई हुई है यह वाली इसके हिसाब से हमने यहां तक यह बनानी है यह देखिए यहां से मोंडे निकले हुए इसके और यह वाला अगला पॉर्षन अमने इस हिसाब से बनाने पिछे की तरफ से के हिसाब से उसी साब से यह बनेगा जैसी में यह टोटल यहां पर देखिए दो चार तीन दो पांच दो साथ आठनों दस क्यारां बाराँ तेरां चोदा पंदरां सोल नस तारां यह तारां के धी स्तारां है इस हिसाब से रखते हैं इसमें देके गते डोट ही बल्लिया एक शे वड़ा इससे आगे इस तरह अक्ट यह जाए अब हम अगली बारी में इसमें बढ़ा देंगे इसमें हम दो-दो लेंगे और यह वाला तौ साथ में बुना ही जाएगा फिर इसमें हम आर पस यह बढ़ते चले जाएंगे एक चेन और यह आगे जाली एक चेन और यह आगे जाली अब देखिए यह लास्ट आगया हमारा तो अब हम इसको ऐसी बुन लिते यहां से हमने यह बुन लिया और यह निचे वाला कि दो चेन जो हमारी थी वह भी बुनी जाएंगी कि यह मर पस इदर तीन लगाता डबल क्रूशेट आगे अभी एक दो और इसको हम ऐसे बुन लेंगे इसे भी ऐसे बुन लेते हैं अब हमने यहां पे दो लेने और यहां पे एक इस तरह से बढ़ाने यह इस जाली में से हमने दो डबल क्रूशेट और एक इस तरह से बढ़ाते हुए हमने इसको तीस जालियों तक लगातार बनाते चले जाने जैसे यह यहां तक जब तक हमारी 30 जालिया नहीं हो जाती अभी देखे अमर पस एक दो तीन चार पांच छे छे जालिया इनको बढ़ाते हुए हमने सतारा लाइनों में यह जालियां पूरी करनी है क्या देखिये सोभने के बाद यहां से आसी और अब इसमी में इस तहर से बना रही हुए के यह बहुत हो गया थोड़ा सा और देकिये शेप इस था हम这犟 धाते यहां से इसमें फंदे उठाए जाएंगे और यह इदर से इस तरह से गुलाई लेगा ऐसे जब इसमें जालर लग जाएगे यह वाली किंगरी हो जाएगे तो यह बिल्कुल सही दिखाए देगा थोड़ा सो और बड़ा बने गई अब यह देखें यह हमारे पिछे की बैक सा ड़ेड एचों त्यार के यहां से मैने दुन्म तरफ से मंत घटाने के बार जो कि मैने एक फी обяз हमकिए थे और उसके बाद मैंना इसके उपर यह भी देखे 2 इसमें मोंडे गटाए ह्ए यहासे देखिए के मॉंडे गटाया हमने और यह 2,4,6,8 ,10,ी,12,14, 10,10 और एक पंद उपर का पॉर्शन बनाना है इसका यह वाला यह यह बनाना हमने इसकी यह वाली साइड बनाने है और जो की इस तरह से बने की अब हमने यह दो पर ले बनाने है इसकी एक इसकी दाइन साइड बनाई जाएगे और एक इसकी बाइन साइड बनाई जाएगे यह देखे यह मैंन यह इसको दोनों तरफ से जो उल्टा है वो अंदर की तरफ रखके इसको यहां पर देखने यह देखिए यह इस तरह से बना यह भी थोड़ा ऐसे लग रहा है लेकिन जब यह जोड़ जाएगा और इस पर उपर की किंगरी हो जाएगा तो यह बिल्कुल वैसी जैकेट लगे जैसे यह है अब देखिए इसमें हमने यहां से इसमें फंदे उठेंगे यहां से और एक जो दूसरा मैं बनाऊंगी इसमें हमने देखिए इस तरफ से ऐसे किया है यह उपर की तरफ आया जो दूसरी सिद्धी साइड होगी वह हमने दाया बाया देखके कि उसकी भी यह कि किंगरी जैसे यह इधर उपर को आ रही है तो इसका यह हमने यहां से इस साइड से ही निच्चे कुद्र रखना है यह मैं आपको बना के फिर दिखाती हूं और यह इसकी मैंने यह वाली साइड बना ले आग्गे की फ्रंट यहां से यह इसका निच्चे का पॉर्षन बनाए यह देखिए ऐसे आएगी यहां से हमारे जब हम इसको करेंगे सिलाई यहां से साइडों से सिलाई करने है इसको यहां से इसके साथ और यहां से हम इसका आग्गे का भाग बनाएंगे उपर वाला पॉर्षन इसी तरह से मैंने इसके यह दोनों बना लिए देखिए यह ऐस यह देखिए इस तरह से बन गए हमारे यागे के दो हिस्से जो बने और इसमें हमने अब यहां से इसके यह आगे का फ्रंट के उठाने और यहां से हमारा वीगला के गटाई होएगी इसमें जैसे यहां से यहां से यह वाला पॉर्शन हमारा कम उता जाएगो यहां से हमने फ कि देखें इसना जैसे यह बना हुआ है हमारा यह पर्शन हमारा यह वला बन से और इसमें से उपपर से हमने यह उठाने हैं यहाँ से डबल dovr देट वाले और यह यहां से र면 ग़ला घटा है इसकीology बताऊंगए जैसे के यह को मैंने इसWow लेडों बना लिये हैं और यह देखिए यहां से जुड़ेंगे और इसमें अब हम यहां से मैं इसमें double crochet उठाऊँगी अच्छा इसमें आपने यह ध्यान रखना है कि इसमें जब हम बनाएंगे तो यह देखिए इसको यहां से देखिए निच्चे से यह इसकी उल्टी साइड है यह इसकी पिछे वाली यह सिद्धिय और इसमें हमने यह व डेखिए धागा एक मैं जब पूरी करेंगे इसकी स्तारा लाइने यह बनाई यह बनाईएं इस साइड का धागा हम यहँं से लगाएंगे तोढ़के से युसकी दाइए और बांय साइड बनगी है अगली पिछली होगे हमारे ठल लेई और अब हम इसको उपर से बनाएगा है यह देखिए यह हम यहां से बुनते हुए आ रहे थे इसको हमने यह बुना यह दागा हमारा इधर यह गोला लगा हुए इसी साइड का और इधर पहुंचे तो इसमें हमने दागा तोड़के आगे लगाना है आगे की तरह लगाना है लेकिन एक में दागा हमारा साथ के साथ ही चलेगा अब हमने इसका ऊपर की फ्रंटसे बनानी इसके लिए हम यह हमें यहां से मयन इसमें दो चेह ओ अमय समें दो डबल खुरुशेट लोंगे और उसके बाद मैं इसमें यहां से ले लोँगे 114 और फिर हुँ आ गगे से दोधु डबल कोषिट के जोड लेते हुँ चल लए हर एक लाइन मेंохराई डोबल कोषिट हा हुदु दबल क्रोशिट एक दिए से लाइन में इसे से इसे Dare इंड में से हमने डबल क्रोषिट लेते हुए चलने यह यहां से यह जो हमने स्तारा लाइने बनाई हुई है यह वाली और इसमें से हमने यहां से इदर से डबल क्रोशेट इस होल में से निकालते हुए बनाते हुए चले जाने हैं और बीच में एक दो जगा हम और बढ़ा लेंगे इसमें हमने कमनी रखने है यह 18 या 19 यह हमने 36 के आसपास रख जाएंगे नहीं हम इसे बढ़ा के भी रख सकते उसके लिए हमें यहाली जो लाइने आगे कि स्तारा लाइनों से ज्यादा डालने पड़ेंगी और उसके बाद हम इसको और बढ़ा के उठा सकते हैं से double crochet बढ़ा के उठाए जा सकते हैं अब यह आगे से double crochet एक होल में से अब आगे फिर से ऐसे double crochet और यहाँ पर आके हमने इसका मौंडा गटाना है क्योंकि यह हमारा देखिए इस तरह से आ रहा है यह बनाती हुए आ रही है तो यह हमने यहाँ से जोड़ना है यह वाली सैड इधर से किनारे से जुड़ेगी तो यहाँ पर हमने यह जो इधर गटाई की हुए है यह गटाई हम इस सैड में भी करने है हम इसमें दो गेटाई कर देंगे दो लाइनों की और हमारी बरावबर आचे सबढ़ के हैं और यहां अब हमने गला कम गटाना इसका आप देखिए निच्छे से दो हमें चाल देंगे हैं तो दो डबल क्रोशट फैसे हमने चेंडो की और यहां से हिस Means हम पटा चल जाएग दिन हुआति हमें इतना ही रखना है टु इतने निच्चे लाइन है तो हमें एक और यहां पर डबल क्रोशेट करना पड़ेगा लेकिन हमने यह गला घटा रहे हैं तो हम यह इसको ऐसी छोड़ देंगे और यहां से गूम जाएंगे अब देखे अब हमें उपर वाली लाइन तो इतनी बनानी है जितनी यह है तो अब हम इसमें दो चेन लेंगे और यहां से सिद्धा इसको उपर से अब जब हम अगली बारी आएंगे तो हम इसको छोड़ देंगे यह वाली चीज़ छोड़ देंगे और यहीं से गूम जाएंगे पिछे से इस तरह से इसमें हर बारी में कम करते हुए चलना है और यह हमारा गले की गटाई हो जाएगी इसको बुनती हुए इस लाईन को बनाते हुए इधर आओंगी यहां तक बनाई करूंगी इसकी और उसके बाद जब मैं अगली चोथी लाईन में आओंगी फोर्थ रोर बनाऊंगी तो मैं इसको यहीं तक बुनूँगी और यहां से एक डबल क्रोश्ट आजएगा और इसकी गटाई हो जाएगी एक कम हो जाएगा इसका यह गला के गटाई इस तरह से चलेगा अब मैं आपको यह गला की गटाई करके दोनों तरफ से फिर दिखाती हुए कैसे बना इस थे पोंच गया हम यहां पर इस तरह से पूंच गया आप हमने इसकी गटाई करनी है अब हम यहीं से इसको छोड़ देंगे और यहां से गूम जाएगे इसको यहां तक बुनते हुए आना है इसकी तीसरी लाइन में और यह वाला नहीं बुनना आके से को यह के गटर है हम रहा और यहांसे गूम जाएंगे एक दो टी कि गा में तीन चेनल ले लेते हैं बात में इसमें के इंगरी बनानी असान रहे आई लेंगरे कि हम एक और यहां से यह तो है कि यह जो चीज रही है हमारी यह यहां से है अब हम यहीं से गूम गया है तो इतना पॉर्शन हमारा कम हो गया यह गले का पॉर्शन है हमारा यह कम हो गया अब हम यहां से इसको यहां तक बुनते हुए लाएंगे और फिर गूम के फिर हमने यह वाला पॉर्शन छोड़ देने इस तरह से करते हुए हमने इसक यहां से जोड़ने हैं वो इतने ही रखेंगे जितने हमें चाहिए इस तरह से और यह सारा पॉर्षन आगे का घटा के हमने दोनों तरफ से इस तरह से करके और यह यहां से जोड़ने हैं मैं आपको यह घटा के फिर बताऊंगे, यह देखिए, यह हमने इसका गला घटा लिया यहां से, हर बारी में हम इसके दो-दो कम करते गए हैं, जब हम गूम के इधर आए हैं तो हमने दो कम कर दिया, फिर गूम के आए हमने यहां से दो कम कर दिया, इस तरह से हमने यहां पे यह देखिए यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, और आठ रख लिए यह डबल क्रोशेट और यह हमारा यहां से यह इस तरह से आएगा, यह देखिए, यह वाला पॉर्शन, तीन लाइने और इसकी बचे हुए, वो मैं अब बना कूंगे, और उसके बाद हमने इधर से शुरू करना है, यहां से और यह हम इधर से घटाएंगे, जैसे हमने यह घटाएंगे, यह देखिए, जैसे यह घटाएंगे, वैसे हम यहां से अब इसके फंदे उठाके, डबल क्रोशेट उठाके, और इसको यहां से इसके गले की इस तरह से काट करेंगे, और यह हमारा फिर ऐसे बन जाएगा जैसे यह है इस में इस तरह से गला के गटाई हुए हुए यह यहां से ऐसे यह चीज बन रही है इसको बना के फिर दिखाते हुए आपको यह देखे यह इसमें मैं इस साइड से इस तरह से गटा रही हुए यह हमारे ऐसे आगे देखे बनते हुए यह गटाई हो रही है गले की और यह यहां से बनाया मैंने ऐसे दो डबल क्रोशेट एक ही उसमें से के और यहीं से मैं गूम गई है यहां से यह देखे एक और कम हो इसमें इस तरह से ही हमारे बनेंगे अब हम फिर से एक दो तीन तीन चेन लेके यह इसमें डबल क्रोशेट करेंगे यह भला आई गया है यहां से हांके ऐसी क Ken 하 आए अब जब हम इसमेंसी इसको बनाते हुए हम यहां नहीं गूंते हुए इधर से इदर आएंगे तो यह फिर से यह वाला कम हो जाएगे इस तरह से इसमें यह गला गटाया हुए मैंने देखे और यह तेक हिए गला हमसा इस साइड का है यह हमारा ऐसे आएगा एक में हम सिद्धी साइड से गटाया थे इदर से हमने जब गला गटाया यहां से वी शेप का गला है यह तो जब हमने इदर से गटाया तो हम इसको सिद्धी साइड से कर रहे थे राइट साइड से गटाया थे और जब हम दूसरी साइ भर के से देखेंगे यह ऐसे आएगा तरह यह इस तरह से एसे अए आप और बन और बनेगा है फिर में दिखाते हूँ यह देखी बैंद लों पिछले दुनों बं़े हैं तो अब इसके जैकेट के यह 25 हमारे अब हमने इसको हो अंदर की तरफ इसके तिलगव साइड सिद्धी रखनी है इस से अंदर से शिद्धी और इसमे से इंको उल्टी साइट से सिलाइए करनी है अब हम इसको यह सिल सकते हैं या फूब कर देखili से इस तरह से लिए ऑब पर यह देखे ऐसे एक चेन ले लेली है अब हमने इस वाले से एक और इधर से एक ऐसे लित्ते हुए इसको इस तरह से जोड़ना है अच्छा यदि आपका हाट टाइट चलता है तो बीच में एक लेली से जोंक यहां से इधिर से एक एक एर दो का एक फिर औ Around? अंप ससे इसको देखी है है टे हुआ है इस तरह से आट के आप फसला में यहां से यह शोड़ने यहां से इसको इस तरह से और यह ऐसे और यह देखे यहां से इस तरह से आपस में मिलाते हूँ इने जोड़ देने हमने इने चाहें तो सुई दागे से जोड़े चाहें जैसे यह इस तरह से यह इसी एक चेन बनाई और अगले वाले पकड़ के यहां से और एसे इस तरह से आप इसे जोड़ सकते हैं बीच में चेन लेने यदी आपका हात नॉर्मल चलता है तो चेन लेने के जुरूरत में है सिंपल जोड सकते हैं इसको इसी तरह से ऐसे इमें आपको जोड के और फिर दोनों साइडें जोड के फिर दिखाते हैं फिर हम इसकी गेंगरी यह देखिए यह हमारे सिलगी है यहां से साइडों से यह मैं ने इसको करती है पूरा और इधर से इसको और यह बनने के बाद इस किनारी मैंने ते eta छोड़ा एक शेड कांड़ा बंच की ऐमने सीधी शेड करें लेग इसके हैं इसको यहां से बारे में हम इसमें पूरा गाल इसले में लिए कि दो चेन कि इसमें पहले तीन चेन ले लेते हैं बल लेके और हम इसमें जाली बनाते जाएंगे सारे में नबल ग्रोशेट के साथ एक एक छोड़ते हुए इस तरह से इसमें हम पूरे में यहां से जाली बनाएंगे यह देखिए इस तरह से हमने इसमें जाली बना लिए सारे में और अब हमने रेड गलर के उन ले नहीं और इसको हम एक साइट से शुरू कर लेंगे इस तरह से और इसमें हमने एक चैन लेके इसको अंदर ले लेंगे तेन चैन लिए हमने अब हम इसमें दो तेन चार पांच इस तरह से पांच डबल क्रोशेट करेंगे और आके वाले में इसमें इसको सिंगल क्रोशेट से इस तरह से जूर देना है फिर हमने बर लेने और अगले वाले में कर दो तेन चार किंगरी हम कोई और भी कर सकते हैं अब निच्चा से पांच पांच लिए और इसमें यहां से ऐसे इस तरह से बंजेंगे फूल लगाएंगे जैसे मैंने इसमें लगाएं हूएं लेकिए मौनन है इस ज्यकट में इस तरह से अमने सिरिके इंगरी करने खेंडना जैसे में जिसरी यह से बिल्ष जिर्यास परचे इलएक यह से चरुल कि योथ साज्डे इस तरह से इस फे इन्ग एंग्री कर आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं नहीं लगाना चाहें तो ऐसे भी अच्छी लगेगी और उमीद है आज आपको ये श्रग जैकेट में आनी असान लगेगी और पसंद आएगी मिलते अंगले वीडियो में धन्यवाद